लेकिन 2024 के लोकसभा चुनाव में क्या samrat chaudhary भारतीय जनता पार्टी के भरोसे पर खरे नहीं उतर सके, कुशवाहा वोटरों को नहीं जोड़ सके और अब उनको इसकी कीमत चुकानी पड़ रही है। भारतीय जनता पार्टी ने एक बड़ी कुर्सी उनसे छीन ली, बिहार में प्रदेश की कमान उनसे छीन ली। अब वो बिहार में डिप्टी सीएम हैं और चर्चा ये होते रहती है कि डिप्टी सीएम की कुर्सी भी पता नहीं कब तक रहे या न रहे। तो हम ये नहीं कह रहे हैं डिप्टी सीएम की कुर्सी नहीं रहेगी, लेकिन उपेन्द्र कुशवाहा अगर राज्यसभा भेजे गए हैं तो इसका सीधा मतलब यही है, जो बात समझ में आती है कि samrat chaudhary की चमक दमक फीकी पड़ रही है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। देखिए, उपेन्द्र कुशवाहा राष्ट्रीय लोक मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेन्द्र कुशवाहा को राज्यसभा भेजने का फैसला भारतीय जनता पार्टी ने किया और आज उपेन्द्र कुशवाहा ने जब नामांकन किया तो ये सस्पेंस भी खत्म हो गया। महीनों पुराना सस्पेंस कि उपेन्द्र कुशवाहा राज्यसभा जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं। सीधी और साफ तस्वीर आज के दिन में यह है कि उपेन्द्र कुशवाहा पर भारतीय जनता पार्टी ने दाव लगाया है। बिहार में विधानसभा के चुनाव हैं, विधानसभा चुनाव से पहले बिहार में एक सेमीफाइनल भी है। विधानसभा की चार सीटों पर उपचुनाव है, तरारी, बेलागंज, इमामगंज और रामगढ़। एक उपचुनाव एनडीए हार चुकी है, जेडीयू हार चुका है, रुपौली विधानसभा उपचुनाव। तो जाहिर है उपेन्द्र कुशवाहा का साथ चाहिए या एनडीए को ये लगता है, खासकर भारतीय जनता पार्टी को ये लगता है कि उपेन्द्र कुशवाहा की जरूरत है। लेकिन उपेन्द्र कुशवाहा पर जितना बड़ा दाव भारतीय जनता पार्टी ने लगाया है, क्या उसका उतना ही बड़ा नुकसान भारतीय जनता पार्टी के मौजूदा नेता बिहार के डिप्टी सीएम samrat chaudhary को होगा? और क्या उपेन्द्र कुशवाहा पर बीजेपी का दाव लगाना इस बात को पुख्ता कर देता है कि samrat chaudhary की चमक दमक अब एनडीए में फीकी पड़ चुकी है, बीजेपी में फीकी पड़ चुकी है, उनकी अपनी पार्टी में उनकी साख कमजोर पड़ी है, उनकी अपनी पार्टी में उनकी चमक दमक फीकी पड़ चुकी है। क्या ये माना जाना चाहिए? और उपेन्द्र कुशवाहा के विकल्प के तौर पर जाहिर है ये बात समझनी कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अगर samrat chaudhary को लगातार आगे बढ़ाया गया, उनको प्रमोट किया गया, नेता प्रतिपक्ष बनाया गया, भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया, डिप्टी सीएम बनाए गए, पहले मंत्री बनाए गए, इससे पहले सरकार में पंचायती राज विभाग के मंत्री थे, तो क्या भारतीय जनता पार्टी ने लगातार आगे बढ़ाया? तो इसका सीधा मतलब यही है कि कुशवाहा पॉलिटिक्स और कुशवाहा वोटरों को साधने के लिए कुशवाहा जाति से आने वाले samrat chaudhary को लगातार प्रमोट किया गया। लेकिन 2024 के लोकसभा चुनाव में क्या samrat chaudhary भारतीय जनता पार्टी के भरोसे पर खरे नहीं उतर सके, कुशवाहा वोटरों को नहीं जोड़ सके और अब उनको इसकी कीमत चुकानी पड़ रही है। भारतीय जनता पार्टी ने एक बड़ी कुर्सी उनसे छीन ली, बिहार में प्रदेश की कमान उनसे छीन ली। अब वो बिहार में डिप्टी सीएम हैं और चर्चा ये होते रहती है कि डिप्टी सीएम की कुर्सी भी पता नहीं कब तक रहे या न रहे। तो हम ये नहीं कह रहे हैं डिप्टी सीएम की कुर्सी नहीं रहेगी, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा अगर राज्यसभा भेजे गए हैं तो इसका सीधा मतलब यही है, जो बात समझ में आती है कि samrat chaudhary की चमक दमक फीकी पड़ रही है। और इसका अंदाजा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि एक खबर ये आई कि कल इस वक्त तक, मतलब शाम तक भी भारतीय जनता पार्टी ने मुहर नहीं लगाई थी कि दूसरी सीट से, राज्यसभा की दूसरी सीट से कौन राज्यसभा जा रहा है। मनन मिश्रा के नाम पर मुहर देर शाम बीजेपी ने लगाई। देश के गृह मंत्री अमित शाह के घर पर मीटिंग थी, उस मीटिंग में samrat chaudhary भी थे। मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से खबर आई कि samrat chaudhary को बोलने का मौका नहीं दिया गया। samrat chaudhary अपनी बात रखना चाहते थे, samrat chaudhary सलाह देना चाहते थे राज्यसभा उम्मीदवार को लेकर, लेकिन सीधे अमित शाह ने फरमान सुनाया कि मनन मिश्रा राज्यसभा जाएंगे, उन, उनके नामांकन की तैयारी कीजिए, samrat chaudhary की नहीं सुनी गई। तो यह भी यह दर्शाता है कि अब samrat chaudhary की साख क्या है। नहीं तो हमने देखा है, आपने देखा है कि samrat chaudhary जब प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए थे तो क्या जलवा था और किस तरह का उनका स्वागत हुआ था। तो सीधा मतलब यही है कि samrat chaudhary की चमक दमक फीकी पड़ी है और उपेंद्र कुशवाहा का जो प्रमोशन है, उपेंद्र कुशवाहा को अगर बीजेपी को राज्यसभा भेजना पड़ रहा है या भेजना पड़ा है तो जाहिर तौर पर samrat chaudhary भारतीय जनता पार्टी के भरोसे पर खड़े नहीं उतरे हैं। और इस पूरे पूरी रिपोर्ट का लबो लुआब यही है कि उपेंद्र कुशवाहा का राज्यसभा जाना samrat chaudhary के लिए आने वाले दिनों में राजनीतिक मुसीबत का सबब हो सकता है। आने वाले दिनों में samrat chaudhary की सियासी मुश्किलें और बढ़ेंगी। इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।